Hey guys welcome back to the channel और स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी गाड़ियों की जो गाड़ियाँ सिक्स Airbags के साथ आती हैं और पंद्रह लाख रुपए के अंडर अंडर आती हैं, क्योंकि सेफ्टी जो है एक मेजर पॉइंट हो चुका है और अच्छी बात यह है कि लोग ज़्यादा ध्यान देने लगे हैं आजकल सेफ्टी पे। तो शुरुआत करते हैं हम पहली गाड़ी से जो कि 2023 में ही लॉन्च हुई है और Hyundai की तरफ से आने वाली है एक माइक्रो एसयूवी है जो कि है Hyundai की एक्सटर। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो लगभग स्टार्ट हो जाती है 6.10 लाख रुपए से और ऑलमोस्ट जाती है 10 लाख रुपए तक। अच्छी बात यह है कि इसमें 6 Airbags जो हैं वो स्टैंडर्ड आते हैं और आप चाहे कोई भी वेरिएंट ले लो, ये 6 Airbags जो हैं वो आपको स्टैंडर्ड ही देखने को मिलेंगे। अगर बाकी सेफ्टी Features की बात करें तो A B S, E B D जैसी चीज़ें हमें इसमें देखने को मिल जाती हैं। इलेक्ट्रोक्रोमिक मिरर भी इसमें हमें आ जाएगा और 6 Airbags तो इसमें स्टैंडर्ड ही आते हैं। और बात करें कन्वीनियंट एंड कन्वीनियंस Features की तो वो इसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay wireless देखने को मिल जाएंगे। 10.25 इंच इसकी स्क्रीन देखने को मिल जाती है। बाकी डिज़ाइन जो है आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, प्रोजेक्टर एलईडीज में देखने को मिल जाते हैं अगर आप टॉप वेरिएंट की तरफ जाते हो। दोस्तों नेक्स्ट गाड़ी की अगर हम बात करें तो वो है Hyundai की एक प्रीमियम हैचबैक यानी Hyundai की i20। इसमें भी अब जो है 6 Airbags हमें स्टैंडर्ड देखने को मिलते हैं और अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो लगभग सवा छः लाख रुपए से इसकी प्राइसिंग स्टार्ट होती है और ऑलमोस्ट जाती है 11.15 लाख रुपीस तक। हाँ, माइक्रो एसयूवी से थोड़ी सी महंगी गाड़ी है क्योंकि एक ये प्रीमियम हैचबैक है, तो उससे ज़्यादा hyundai exter से ज़्यादा कंफर्ट आपको इसमें देखने को मिलेगा। सेफ्टी Features की बात करें तो 6 Airbags इसमें आपको कोई भी वेरिएंट ले लीजिए उसमें स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे। A B S, E B D, T P M S भी इसमें आता है और हिल होल्ड असिस्ट भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है। और भी कई सारे सेफ्टी Features आएंगे जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक मिरर आ गया, चाइल्ड सेफ्टी लॉक्स आ गए, ऐसे छोटे मोटे Features भी इसमें कई सारे आते हैं। वही अगर कंफर्ट एंड कन्वीनियंस Features की बात करें तो Android Auto, Apple CarPlay, sunroof वगैरह जैसी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। 10.25 इंच की टच स्क्रीन है और फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम नेक्स्ट गाड़ी की तरफ चलें तो वो भी है Hyundai की तरफ से, यानी कि Hyundai की वेन्यू। Hyundai ने एक बहुत ही अच्छा काम किया है कि उनकी आप कोई भी गाड़ी ले लीजिए, कोई भी वेरिएंट ले लीजिए, आपको जो है 6 Airbags उसमें आप स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे। तो Hyundai venue की अगर प्राइसिंग की बात करें तो लगभग स्टार्ट होती है वो 7.48 लाख रुपीस से और ऑलमोस्ट इसका टॉप वेरिएंट जो है वो 13.48 लाख रुपीस तक जाता है। और इसमें जो है आपको इंजन ऑप्शंस भी कई सारे मिल जाते हैं, जैसे कि टर्बो वेरिएंट आता है और ट्रांसमिशन ऑप्शन भी इसमें आपको काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं, जैसे कि IMT मिल जाएगा, DCT मिल जाएगा, ऐसे कई सारे इंजन ऑप्शन आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। और अब इसके सेफ्टी Features की बात करें तो 6 Airbags आपको हर वेरिएंट में स्टैंडर्ड देखने को मिलने वाले हैं। बाकी जो है आपको इसमें कंफर्ट भी अच्छा खासा मिल जाएगा और साथ ही में आपको हिल होल्ड असिस्ट जैसी A B S, E B D जैसी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। वही अगर कंफर्ट एंड कन्वीनियंस Features की बात करें तो 10.25 इंच की टच स्क्रीन आपको देखने को मिलती है, एलईडी हेडलैम्प्स नजर आएंगे, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नजर आएगा, एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले देखने को मिल जाता है, वो भी वायरलेस आप कनेक्ट कर सकते हो। सनरूफ जैसी चीज़ें आप, आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाती हैं। नेक्स्ट गाड़ी की तरफ चलें तो वो है मारुति सुजुकी की ब्रेजा। ब्रेजा की प्राइस की बात करें तो 8.29 लाख रुपीस से स्टार्ट होती है और ऑलमोस्ट जाती है 14 लाख रुपीस तक। इसके टॉप वेरिएंट में भी जो है 6 Airbags आते हैं। हाँ, इसके बेस वेरिएंट में जो है 6 Airbags नहीं आते हैं, तो अगर आपको 6 Airbags चाहिए तो इसका टॉप वेरिएंट कंसीडर करना पड़ेगा। अगर इसके बाकी सेफ्टी Features की बात करें तो A B S, E B D, E S C चीज़ें जैसी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। और इतना ही नहीं, इसमें आपको जो है हिल होल्ड असिस्ट जैसी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी। वही अगर कंफर्ट एंड कन्वीनियंस Features की बात करें तो इसमें जो है आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, वो भी वायरलेसली इसमें आप कनेक्ट कर सकते हो। सनरूफ देखने को मिलती है और एम्बिएंट लाइटिंग जैसे कई सारे से Features जो हैं वो आपको इसमें नज़र आ जाते हैं। और इस गाड़ी की एक अच्छी बात यह है कि इसमें आप कोई भी वेरिएंट ले लीजिए तो टायर साइज आपको जो है वो सेम ही मिलने वाला है, वरना बाकी कंपनीज क्या करती हैं कि छोटे वेरिएंट, नीचे वाले वेरिएंट में जो है वो टायर साइज घटा देती हैं, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी में थोड़ा सा इशू आता है। बट maruti suzuki brezza में ऐसा नहीं है, बेस से लेकर टॉप वेरिएंट तक जो है सारे टायर साइज सेम है। दोस्तों अगर हम नेक्स्ट गाड़ी की बात करें तो वो है मारुति सुजुकी की फ्रॉन्क्स। ये एक सब कॉम्पैक्ट एसयूवी है और इसके अगर प्राइसिंग की बात करूं तो 7.46 लाख रुपीस से स्टार्ट होती है और ऑलमोस्ट जाती है 13.5 लाख रुपीस तक। आ, अगर इसके सेफ्टी Features की बात करूं तो 6 Airbags इसमें हमें नज़र आते हैं और साथ ही में A B S, E B D, E S C चीज़ें जैसे हमें देखने को मिल जाती हैं। एडिशनल सेफ्टी Features की बात करूं तो सुजुकी कनेक्ट इसमें हमें देखने को मिलता है, ऑल सीट बेल्ट रिमाइंडर हमें देखने को मिलते हैं, सारी की सारी सीट बेल्ट जो हैं वो 3 पॉइंटर सीट बेल्ट्स आती हैं और सारे हेडरेस्ट जो हैं वो एडजस्टेबल आते हैं। और वही अगर कंफर्ट एंड कन्वीनियंस Features की बात करूं तो इसमें हमें जो है 9 इंचेस की टच स्क्रीन देखने को मिलती है, एलईडी हेडलाइट्स देखने को मिल जाएंगी, एलईडी डीआरएल्स इसमें नज़र आती हैं और साथ ही में हमें जो है एलईडी टेल लाइट्स देखने को मिलती हैं। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जो है आप वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हो। और सबसे बढ़िया बात जो है इसमें हमें इंजन ऑप्शंस भी दो देखने को मिलते हैं, एक 1.2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है और एक 1 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन है जो कि लगभग 100 पीएस की पावर निकालता है और टॉर्क तो उसका बेहद ही शानदार है। तो अगर आपको थोड़ी सी ज़्यादा पावर चाहिए तो आप जो है टर्बो इंजन चार्ज इंजन के साथ जो है जा सकते हैं। और वही अगर आपको जो है माइलेज ज़्यादा चाहिए तो इसमें जो है सीएनजी भी ऑप्शन भी अवेलेबल है। हाँ, बट वो जो है वो बेस वेरिएंट्स में ही अवेलेबल रहेगा, सिग्मा और डेल्टा में। सो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए stay tuned, stay connected and till then drive safe.